हेलो एप्रिवन वेल्कम्म टू अलो फ्यू आई होप मेरी आवाज आप सभी तक पहुंच रही होगी मैं लाइव हूं इस टाइम पर अगर मेरी ये वोईस आप सभी तक पहुंच रही है तो एक बार कंफर्मेशन दे दीजे आज का सेशन स्टार्ट करते हैं और पिछले साल के इंपोर्टन करेंट अफेर हम लोग कवर करेंगे मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ टार्गेट मैं ये लेकर चल रहा हूँ कि इन सेशन की मदद से पिछले एक साल तक के इंपोर्टन करेंट अफेर आपके कवर हो जाएं आने वाले CHSL एक्जाम के लिए तो चलिए स्टार्ट करते हैं सेशन को और उससे पहले जो भी स्टुडेंट इंक्वाईरी कर रहे हैं इस टाइम पे प्लस कोर्स के लिए उन सभी को बता दूँ SSC MTS का जो आने वाला एक्जाम है उसके लिए बैच आ चुका है मेरा अने कैडमी प्लस में साथ में SSC GD कॉंस्टेबल के लिए भी बैच आ चुका है और CPO के लिए भी आप इन बैचेस को जोईन कर सकते हो अने कैडमी प्लस पे यह उपर लिखा है मेरा डिसकाउंट कोड 777 आप इसका यूज करेंगे तो 10% का आपको डिसकाउंट मिल जाएगा अने कैडमी पर और भी इसके अलावा मेरा फुल जीएस का कोर्स चल रहा है आप उसे भी बाई डिवॉल्ट जोईन कर सकते हो चलिए स्टार्ट करते हैं सेशन को आज का अमारा पहला कोशन है नाबाड ग्रैंट्स हाउ मच एमाउंट वेस्ट बेंगॉल वाइल 2021 फॉर्ड बेनिफिट ऑफ फार्मर एंड पूर्स कोशन का मतलब यह है कि अभी हाली में 2020 में 2021 के लिए किसानों के लिए और गरीबों के लिए वेस्ट बेंगॉल में नाबाड के द्वारा कितनी दंडाशी आवंटित करी गई थी नाबाड के द्वारा वहाँ पर 1050 करोन की दंडाशी आवंटित करी गई थी इसकी मदद से जो वेस्ट बेंगॉल के किसान और गरीब है उनकी में पैसा लगाया जाएगा नाबाड की बात करें तो 1982 में स्थापना करी गई थी headquarter है मुंबई और नाबाड के chairperson कौन है गोविंद रजलू चिंताला के नाम है गोविंद रजलू चिंताला माफी चाहता हूँ आज मैं session share नहीं कर पाया हूँ अगर आप लोग share कर सकते हैं तो कर दीजए I think students को आज पता नहीं तभी वो class में नहीं आ पाएं और अब तो class भी start हो गी है मैं share भी नहीं कर पाऊंगा चलिए आगे बढ़ते हैं अगला question है FDI in India has become raised from 36 billion dollar to how much after May 2020 आप से कह रहा है भारत में FDI foreign direct investment पिछले साल 36 billion dollar से बढ़कर कितरा हो गया था यह raise होकर पिछले साल आखा गया 73.46 billion dollar और आपका बता दूँ भारत में FDI पिछले साल even covid था तब भी covid pandemic होने के बाद भी पिछले चार साल में highest FDI रहा है यह 70.46 billion dollar और यह report किसकी है यह report DPIIT की थी अगला question है India's first artificial intelligence portal has launched with which URL आपसे कहा रहा है भारत का पहला AI based portal launch किया गया पिछले साल इस portal का URL क्या है इस portal का URL है www.ai.gov.in इसका main मकसद यह है कि भारत सरकार के द्वारा artificial intelligence को लेकर आगे आने वाले टाइम पे क्या-क्या entrepreneurship में मौका दिया जाएगा ultimately कहने का मतलब यह है कि भारत सरकार AI basis पर क्या-क्या करने वाली है और उसके क्या plan है वो सब आपको इस portal से पता लग जाएगे एक चीज और यह कौन सा country है जो की पूरी दुनिया में 2031 तक AI leader वनना चाहता है यह country है UAE United Arab Emirat एक चीज और पूरी दुनिया में पहली artificial intelligence university पिछले साल कौन सा देश में कोली गई यह भी United Arab Emirat है अकेली पूरी दुनिया की artificial intelligence university यह United Arab Emirat में ही है इसके capital क्या है अबू धाभी अगला question है which of the following has been nominated to the delimitation panel from Jammu and Kashmir to assist in redrawing parliamentary and assembly constituencies question का मतलब यह है कि इन चारों में से यह कौन से व्यक्ति है जिनको पिछले साल Jammu Kashmir की जब assembly बनाई जा रही थी नए सिरे से विधान सभा का गठिन किया जा रहा था उसमें शामिल किया गया तो यह हैं फारुक अब्दुल्ला क्या नाम है इनका फारुक अब्दुल्ला फारुक अब्दुल्ला पहले Jammu Kashmir के chief minister भी रह चुके है तो इनके अनुबहों को देखते हुए इन लोगों में फारुक अब्दुल्ला का भी नाम चामिल किया गया तो टोटल पांच लोहों की एक community बनाई गी थी जिसमें एक थे जितिन कुमार, जुगल किशोर शर्मा, अगला question है, which state has demanded a COVID-19 negative certificate from people arriving through road, air and rail? आपसे कहरा है यह कौन सी राज्य सरकार है जिसने पिछले साल यह announce किया था कि कोई भी इस राज्य में चाहे road से आए, चाहे air facility से आए, चाहे rail से आए, आपको negative, COVID-19 certificate लेकर ही आना है, जब तक आप COVID-19 certificate लेकर नहीं आओगे, तब तक आपको entry नहीं दी जाएगी, यह है गोवा सरकार, गोवा सरकार ने पिछले साल यह प्रावधान लागू किया था, गोवा में प्रमो सावंत की सरकार है, और गवर्नर है यहाँ पे बगस सिं खोसियारी, West Bengal में ममता बेनर्जी की सरकार है, गवर्नर है जगदीव दंकड, उडिसा में नवीन पतनाइक की सरकार है, गवर्नर है यहाँ पर गनेशी लाल, उत्राखरण में त्रिविंद सिंह रावत की सरकार है, और गवर्नर है बेबी रानी मोर्या, अगला कुश्चन ह Which of the following leader has signed in order to regulate social media platforms? आपसे कह रहा है, इनमें से यह कौन से leader है, जिन्नोंने पिछले साल एक order sign किया था, इस बहाँ पर कि यह social media platforms को regulate करेंगे, मतलब कह रहा है का, यह कौन से leader है, जिन्नोंने पिछले साल कोशिस करी थी, यह social media platforms को अपने बनाए हुए नियमों से चलाएंगे यह है Donald Trump, इसके बाद काफी criticize भी किया गया था उनको, और by the way, कोई भी social media company इनके इस फैसले के साथ सहमत नहीं थी, और पिछले साल कि यह कौन सी company है, जिसने Donald Trump का account permanently van कर दिया था, ज्यान रखिएगा, यह है Twitter, Twitter ने इनका account permanently भी van कर दिया, पहले इनके tweets delete किये थे, दो tweets, ले ऐसा content अपलोड किया उस पे, जिस पर Twitter ने आपत्ती चता ही, और Twitter का कहना था कि यह लोगों में एक तरीके से लोगों को भढ़काने के लिए such kind of tweets थे, tweets थे, तो उसको Twitter ने finally, इनके account को permanently van कर दिया था, और इतरा ही नहीं, इनका जो YouTube account है, उसको भी YouTube के द्वारा साथ दिन के दिया कहता, तो Donald Trump के लिए पिछला साल अच्छा नीरा और इनकी सरकार भी चली गई पिछले साल, by the way आपको ध्यान रखना है पिछले साल, Benjamin Netanyu की इसराइल में सरकार आईए फिर से, ये कौन सी बार प्रधान मंत्री बने है इसराइल के, ये पांचवी बार प्रधान मंत् के रूप में किसको अपॉइंट किया गए है, पावर फिनेंस कॉर्परेशन लिम्टेट के नए मैनेजिंग डिरेक्टर बनाए गए है, इनका नाम है R.S. डिलन, रविंदर सिंग डिलन, पावर फिनेंस कॉर्परेशन की स्थापना 1986 में करी गई थी, इसका एमंग दा फॉलोइंग, वर्ल्ड लीडर्स ट्वीट्स एस मिसलेडिंग, देखे वही कुश्चत जो अभी अभी मैंने आपको बताया, कि ट्विटर ने पिछले साल कौन से ये दुनिया के बड़े लीडर्स में से एक है, जिनके ट्वीट्स को मिसलेडिंग बदाया था, तो ये डोनाल्ड ट्रम्प ही है, इनके अकाउंट को सस्पेंड भी कर दिया गयाता है ट्विटर के द्वारा, और ट्विटर की बात करें, तो 2006 में स्थापना करी गई थी, इसका हैट क्वाटर है कैलिफोर्निया, और इसके इस टाइम पे CEO है, जैक डॉर्सी, क्या नाम है अगला कुश्चन है, which country has announced the termination of its relationship with WHO over its handling of coronavirus pandemic, कुश्चन का मतलब यह है कि यह कौन सा देश है, जिसने पिछले साल एनाउंस किया था, कि यह World Health Organization से अपनी सदस्ता खतम कर देंगे, मतलब termination कर दिया इन्होंने अपनी membership को, तो यह है America, अमेरिका में Donald Trump की सरकार्ती और finally Donald Trump के द्वारा ही यह फैसला लिया गया था, इनका कहना था कि एक ऐसी बिमारी COVID जिसका इलाज दुनिया की सबसे बड़ी health organization के पास अगर नहीं है, तो इस organization का member होने का कोई फायता नहीं, और यह कहते हुए इन्होंने WHO से अपनी membership वापस ले ली, ध्यान रखिए, अमेरिका अभी भी WHO की, का notice period सर्फ कर रहा है, आकरी के एक साल, और यह time हो जाएगा जुलाई में, तो जुलाई के मन्त में, अमेरिका finally withdraw कर जाएगा WHO से, WHO का कुछ भी हो सकता है, क्योंकि अब सरकार बदल गई है, जे बीडिन के अब वहां पर सरकार है, तो देखने आली बात यह होगी, क्या अमेरिका member रहता है WHO का या नहीं रहता है, well, most probably रहेगा ही रहेगा क्योंकि सरकार बदल गई है, and I think कोई भी बड़ा country ऐसे नहीं करेगा, और US की capital है Washington, France की capital है Paris, Indonesia की capital है ZAKARTA, और Jaina की capital है Beijing, which bank has acquired 24.19% stakes in Diss TV, यह कौन सा bank है, जिसमें पिछले साल 24.19% stake Diss TV में खरीदे, यह है Yes Bank, बारत का चौथा सबसे बड़ा private sector bank, Yes Bank, Yes Bank की स्थापना साल 2004 में करी गई थी, headquarter S का Mumbai, और President इसका कौन है, या फिर आप बोल सकते CEO कौन है, परशान्त कुमार, और Axis Bank, SDFC और ICICI, तीनों का headquarter भी Mumbai है, Axis की स्थापना 1993 में करी गई थी, SDFC की 94 में, और ICICI की भी 94 में, और Axis Bank के CEO है, अमिताब चौधरी, SDFC के हैं इस टाइम पे शेशदर जगदीशन, और ICICI के हैं संदीब बक्षी, और DISC TV के इस टाइम पे CEO कौन है, कोई बता सकता है, चलिए मैं ही बताता हूँ, यह हैं Anil Dua, क्या नाम है Anil Dua, और DISC TV की भी स्थापना 2003 में करी गई थी, headquarter है इसका नुएडा, पिछले साल, यह कौन सी कंपनी है, जिसने सबसे ज़्यादा स्टेक्स Reliance Jio में करीदे, फेस्बुक ने कितने परसेंट स्टेक करीदे, 9.9 परसेंट स्टेक फेस्बुक ने करीदे हैं पिछले साल, अगला कुश्चन है, इसको लांच क्या था, Google ने, Google ने, शोशल डिस्टेंसिंग के लिए, इस तोडार नाम के अप्लिकेशन को लांच किया था, शोशल डिस्टेंसिंग के लिए, आप इस अप्लिकेशन की मदश से, अलाम लगा सकते हो, example के तौर पर अगर बात करी जाए, जैसे यह आप हो, आपने अपने mobile application में sodar को भी install कर रखा है, तो sodar में आपको option मिलेगा जैसे 2 meter की radius या 5 meter की radius या 6 meter की radius, ऐसे, मान लेते हैं, आपने 2 meter की radius इसमें set कर ली, तो आपसे 2 meter की radius के अंदर में आपके जैसे ही कोई आएगा, या आपको alarm बजा देगा, तीक है, आपको alarm बजा के alert कर देगा, या फिर vibration में आप लेना चाहें, तो vibrate भी कर देगा, ओके, तो ultimately social distancing को maintain करने के लिए, सोडार mobile application लाँच गया थी, Google की स्थापना 1998 में गरी गई थी, headquarter है California, और Google के CEO कौन है, सुंदर पिचाई, We have observed World Digestive Health Day on this date, World Digestive Health Day हम लोगों ने किस दिन मनाया, ये दिन हम लोग 29 मही को मनाते हैं 8 साल, और पिछले साल की 2020 की थीम क्या थी, इसकी थीम थी, Gut Microbiomy, A Global Perspective, Long Distance Runner, इनका नाम है किरन जीत कौर, इनको पिछले साल वाडा के द्वारा, 4 साल के लिए बैन कर दिया गया, वाडा का मतलब समझ रहे हैं, एक है नाडा और एक है वाडा, वाडा मतलब World Anti-Doping Agency और एक है नाडा, मतलब National Anti-Doping Agency, तो आप से कहा रहा है, वाडा के द्वारा, भारतिये रनर, किरन जीत कौर को, 4 साल के लिए बैन कर दिया गया, क्योंकि ये positive पाई गई डॉप टेस्ट में, तो डॉप टेस्ट में positive पाई जाने की वज़े से इनको 4 साल के लिए बैन किया गया, question ये है, ये कौन से country में positive पाई गई थी, ये कतर में positive पाई गई थी, कहाँ पर कतर की capital दोहा में, और इनका जो ये ban period है, ये कब से start हुआ, ये इनका ban period स्टार्ट हुआ था, मैं आपको बता दूँ, 15 दिसम्बर 2019 से, अब आप कहोगे 2020 के एक रेंट अफेर है, एक्चली 15 दिसम्बर 2019 से इनका case चल रहा था, और finally decision आया था करीब April में किया असपास, तो इनका जो consider किया गया है, banning period, वो यही किया गया है, consider, जब से dope test में positive हाई थी, ठीक है, तो 2019 दिसम्बर से, अब ये कितना हो जाएगा, अब ये कब कहल पाएंगी 2020, 21, 22, 23, तो अब ये 2024 में लगबग कहल पाएंगी, UAE की capital है अबू धाबी, साउधी अरेबिया की capital है रियाद, इरान की capital है तहरान, और वाड़ा की अगर बात करें, तो वाड़ा की स्थापना 1999 में गरी गई थी, इसका headquarter है Montreal, क्या है, Montreal, अगला कोशन है, on which date we have celebrated World Milk Day, विश्व दुख दुदिवस हम लोग किस दिन मनाते हैं, 29, 30, 31 या फिर एक जून, इसको हम लोग हर साल एक जून के दिन मनाते हैं, जून की पहली तारीक को World Milk Day के रुप में मनाया जाता है, अगला कोशन है, यह कौन से क्रिकेटर है, जिनको BCCI के द्वारा राजिव गांधी खेल रतने अवार्ड के लिए नॉमिनिट किया गया था, यह है रोहिस शर्मा, रोहिस शर्मा, और BCCI के अगर बात करें, 1928 में स्थापना करी गई थी, हेड़कॉर्टर है BCCI का मुंबई, और इसके सेक्रेटरी कौन है, जे शाह, और BCCI के प्रेसिडेंट कौन है, स्वारफ गांगुली, अगला कोश्चन है, रिसेंटली, in which place, the tensions between India and China are growing over, disagreements over, line of actual control, आप से कहा रहा है, यह कौन सी जगे है, जहां पर पिछले साल, भारत और चाइना के बीच में, tensions बढ़ रही थी, disagreements of line of actual control को लेकर, यह जगे है, Eastern Ladakh, Eastern Ladakh range, और यह कौन सी जगे है, जहां पर पिछले साल अभी भारत और चाइना के जवानों के बीच में, कई सारी अभी जड़ब भी हुई थी, और आकरी में, जहां पर वो पूरा मुद्दा है, जिसकी वज़े से पूरी tensions हो गई थी, जिसकी वज़े से फिर L.A.C. में, उन International Pressure की भी वज़े से पीछे जाना पड़ा, तो वो है गलवान वैली, उस जगे को क्या बोलते हैं, गलवान वैली, जहां पर यह सब हुआता है, अगला कोशन है, वो लॉंस्ट, माई लाइफ, माई योगा, अब वीडियो ब्लॉगिंग कॉम्पेटिशन, आप से कह रहा है सरकार का कहना था, कि आप योगा करते हुए अपने वीडियो पोस्ट करिये, और अगर सरकार को आपके वीडियो पसंद आते हैं, तो आपको सम्मानित भी किया जाएगा, तो यह एक तरीके का वीडियो ब्लॉगिंग कॉम्पेटिशन था, योगा को प्रमोट करने के लिए अगला कोशन है, आपको समय पिछले साल नासा के तरॉनॉट के द्वारा युणिवर्स में एक ऐसा आपके पाया गया, जो कि एस्टरोइट की तरह भी दिखता है, और कामेट की तरह भी दिखता है। तो आपसे कह रहा है इसका नाम क्या रखा गया इसका नाम रखा गया था active asteroid क्या रखा गया active asteroid आपको पता है कि आपको asteroid और comet के बीच में difference क्या होता है हमेशा ध्यान रखेगा यह जो asteroid होते है asteroid rock और metal से मिलकर बने होते हैं किस से चट्टानों से और दातू से लेकिन यह जो comet होते हैं comet होते हैं न कॉमेट आपकी ठंडे होते हैं और जो asteroid होते हैं जात हर इनका temperature बहुत हाई होता है तो यह एक basic सा अंतर है asteroid और comet के बीच में तो आपसे कहा रहा है अभी हाली में एक ऐसा object पाया गया है जो कि asteroid और comet दोनों की तरह दिख रहा था इसका नाम रखा गया active asteroid अगला question है scientist confirm the existence of earth-like planet revolving around proxima century what is the name of that planet आपसे कहा रहा है scientistों ने अभी हाली में पाया कि earth के पास proxima century जो है वहाँ पर एक revolving planet की तरह एक object की existence देखी गई है देखो पहले तो आपको बता दूँ proxima century है क्या proxima century जो है यह sun के सबसे पास का star है बात आ रही है समझ sun अपने आप में star है और sun के पास का star सबसे पास का star proxima century कहलाता है तो आप से कह रहा है कि जैसा proxima century दिखता है उसी तरीके से अर्थ के पास गोमता हुआ एक object दिखाई गया दिखाई दिया वाट इस दा नेम ओफ देट प्लानेट उसका नाम क्या रखा गया उसका नाम रखा गया proxima b क्या नाम रखा गया आप से कह रहा है पिछले साल 2020 का अग्रियो लॉजिकल और नाच्रल फार्मिंग क्या गया किसके द्वारा इसको नीती आयोग के द्वारा और नीती आयोग के चेर परसन कौन है अगला कुशन है और इसके वाराइस चेर परसन कौन है यह है डॉक्टर राजीव कुमार और अगर CEO पूचा जाए तो आपका अंसर होगा अमिताब कांथ According to new definition of MSME the investment of up to Rs.50 क्रों and a turnover of Rs.250 क्रों will now define a company as which unit Question का मतलब समझो क्या बोल रहा है आप से कह रहा है पिछले साल सरकार के द्वारा MSME की नई definition दी गई इस नई definition के तहत यह बताया गया कि ऐसी कंपनी जिसका turnover 50 क्रोंड तक का है turnover 250 क्रोंड तक का है और investment 50 क्रोंड तक का है ऐसी कंपनी को इतना आपको ध्यान रखना है और MSME इस टाइम पर किसके पास है यह है नितिन जहराम गटकरी के पास किसके पास नितिन जहराम गटकरी अगला question है Recently RBI announced that Government of India has discontinued how much percent saving bond आप से कह रहा है RBI के द्वारा पिछले साल announced क्या गया कि भारत सरकार कितने percent के saving bonds को discontinue कर रही है भारत सरकार करीब पौने 8 percent के saving bond को discontinue कर रही है RBI की स्थापना 1935 में करी गई थी RBI का headquarter है मुंबई और RBI की governor है शक्ति कांटदास आप में से कौन बता सकता है कि पिछले साल RBI के कौन से deputy governor है जिनका कारेकाल एक साल के लिए बढ़ा दिया गया इनका नाम है BP कानून गो क्या नाम है BP कानून गो जान रखेगा सभी लोग अगला question है Which country has objected the presence of US third missile in South Korea आप से कह रहा है यह कौन सा देश है जिसके द्वारा पिछले साल South Korea में US third missile रखने की वज़े से objection किया गया था मतब South Korea की यह missile है US third यह missile South Korea के पास क्यों है इसके लिए object किया किस देश ने यह है चाइना चाइना ने इसके लिए objection जताया था यह missile काफी deadly weapon है अपने आप में और चाइना इस बात के लिए agree नहीं है कि यह missile South Korea रखे basically इस वज़े से इन्होंने इसके खिलाफ जाने की कोशिस करी थी लेकिन हुआ कुछ नहीं आप सभी को पता है ऐसे cases में होता कुछ नहीं है और चाइना की capital है Beijing साओधी Arabia की capital है Riyadh जापान की capital है Tokyo और पाकिस्तान की capital Islamabad धान रखेगा इस साल के Summer Olympics जापान की capital Tokyo में होने जा रहे हैं कब से कब तक होंगे जुलाई से लेकर अगस्त तक होंगे मैंने आपको बताया था कि साल 2020 का कुम्ब मेला हरिद्वार में जो आयुजित किया जा रहा है ये कब से start है ये आने वाले 1 April से start होने जा रहा है इस बार कुम्ब मेला कब तक चलेगा ये 30 दिन तक चलेगा एक से लेकर 30 April तक अगला कुशन है आपसे कहा रहा है एक rare मचली की प्रजाती पाई गई जिसका नाम क्या है इसका नाम है Scorponanses Neglecta Scorponanses Neglecta नाम की एक मचली की नई प्रजाती पाई गई ये कौन सी जगह पर पाई गई पिछले साल ये Gulf of Mannaar में पाई गई Gulf of Mannaar आपको पता है किस जगह को बोलते है ये है भारत और ये है चाइना माफ करेगा ये है श्री लंका तो इसके बीच में ये वाला जो हिस्सा है ये वाला जो हिस्सा है ये इस कॉल्ड Gulf of Mannaar और क्या बता सकते हो अभी कुस टाइम पहले एक filament verb क्या नाम है यहाँ पर मैं लिखता हूँ filament burp नाम की मचली की एक नई प्रजाती कहाँ पर पाई गई थी तो अगर आपसे पूसता है filament burp नाम की मचली की प्रजाती कहाँ पाई गई तो आपका अंसर क्या होगा western ghat western ghat ये कौन है भाई उज्वल तिवारी कहना है sir आपके discussion group से मुझे block कर दिया गया है नहीं नहीं actually discussion group से आपको block कर दिया गया है discussion group telegram की बात कर ले हो चले मैं देख लूँगा देख लूँगा तिवारी जी देख लूँगा परशान मत होई है अगला कुश्य है government of India has allocated रुपी 1832 क्रोड to बिहार and 1407 क्रोड to Assam under wage scheme आप से कहरा है भारत सरकार के द्वारा पिछने साल 1832 क्रोड रुपए बिहार को दिये गया और 1407 क्रोड रुपए Assam को दिये गया कौन सी स्कीम के तहत यह जल जीवन मिशन के तहत दिये गए जल जीवन मिशन के तहत अब आप समझी चुके होगे ultimately यह जो पैसा दिया गया है तो बिहार सरकार 1832 करोण की मदद से बिहार के अंदर पानी की सुवधा को बैतर बनाएंगे और वही काम आसाम सरकार भी करेगी आसाम के अंदर यह इसका में मकसद है और जल जीवन मिशन जो है यह कौन से मिनिस्टी के अंदर गताता है यह जल शक्ती मिनिस्टी के अंदर गताता है और इसके मिनिस्टर कौन है गजेंग सिंग सेखावत आपको ध्यान रखना है प्रधानमंति निरेन मूधी के द्वारा एक प्रोग्राम लॉंच किया गया है जिसका नाम है हर घर जल हर घर जल मिशल इसका टारगेट क्या है इसका टारगेट है साल 2024 दो हजार चौबिस तर भारत के हार एक घर में प्रतेक घर में टाप वाटर की फैसलिटी होनी चाहिए अब तब किसी को भी बाहर पानी लेने ना जाना पड़े घर पे ही पानी की फैसलिटी हो आप से कह रहा है दुनिया की पहली ऐसी प्राइवेट कमपनी कौन सी बन गई जिसने अपना रॉकेट इस्पेस में वेजा यह है स्पेसेक्स स्पेसेक्स एलोन मस्क की कमपनी है इसकी इस्थापना साल 2002 में करी गई थी और इसका हेड़कॉर्टर है कैलिफोर्निया क्या आप बता सकते हो भारत सरकार के हमारी जो इसरो है इंडियान स्पेस रिसर्च और्गनाइजेशन इसके द्वारा अभी हाली में इसी महीन है मतब आप बोल सकते हो मुश्किल से एक हफते पहले एक सैटलाइट लॉंच करी गई है जिसका नाम है एमाजोनिया वन यह जो एमाजोनिया वन है यह कौन से देश की सैटलाइट है आपको धहाम लखना है यह ब्राजील की सैटलाइट है तो ब्राजील की सैटलाइट पढ़ता है अगला कोश्चन है लेटिनेंट जनरल मनोज पांडे एजूम्ड चार्ज एस दा फिफ्टीन्थ कमांडर इंचीफ विच प्लेस पिछले साल लेटिनेंट जनरल मनोज पांडे को पंदरमा कमांडर इंचीफ बनाए गया कौन सी जगह अपर यह अंडमान और निक कौन है यह हैं डीके जोशी क्या नाम है डीके जोशी और आप लोगों को पता ही है ना पुडुचेरी की लेटिनेंट गवरनर किरन बेदी के द्वारा रिजाइन कर दिया गया था और उसके बाद यहां पे जो पोल था वो वी नरायन सामी जो कि हांके चीफ मिनिस्टर थे कॉंग्रेस की तरफ से वो अपना पोल भी हार गये थे लॉस कर दिया था उन्होंने तो अब यहां पे रास्पती शार्षन लग चुका है पुडुचेरी में तो आप से कोशन पूचेगा कि अभी हाली में यह कौन सी यूटी है जहां पर रास्पती शार्षन लगा हुआ ह और बहुत जल्द यहां पर इलेक्शन होने वाले गोवा में प्रमो सावंध की सरकार है और मुझे कमेंड बॉक्स में क्या आप लिखकर बता सकते हो दमन दीप में एड्मिनिस्टेटर कौन है ज़रा बताइए अगला कॉशन है वूआज है चार्ज एस secretary of ministry of steel आप से कहले साल ministry of steel जो है हमारी उसके नए सचिफ के रूप में किसको अपॉइंट किया गया इसके नए सचिफ के रूप में तृपाटी जी को अपॉइंट किया गया प्रदीप कुमांग तृपाटी Senior I.S. इदिकारी है He has become the Secretary of Ministry of Steel और Ministry of Steel किसके पास है द्यान रखेगा ये है धर्मेंद प्रदान के पास और अभी मैंने आपसे जो पूछा था कई सारे लोगों ने सही आंसर किया है जो लोग भी आंसर कर रहे है प्रफुल पटेल उन सभी का आनसर सही है मैंने आपसे पूछा था ना द्यान दीव के अड्मेस्टेर कौन है प्रफुल पटेल अगला कूशन है We have observed the Establishment Day of टेलंगाना आपसे कह रहा है तेलंगाना का स्थापना दिवस हम लोग कौन से दिन मनाते हैं तेलंगाना का स्थापना दिवस हर साल दो जून को मनाया जातास है। इसकी स्थापना 2 जून 2014 को करी गई थी। और तेलंगाना भारत का कौन सा राज्य बना था। यह भारत का 29 अस्टेट बना था। 29 अस्टेट। से टेलंगाना में गवर्णर कौन है, यहां तमल्सा ही सुन्ध राजन, और यहां पे सरकार चल रही है, चंदरशेकर राओ की, चंदरशेकर राओ, जानला तेलंगाना सरकार ने, पिछले साल, गोविट पेंडमिक में, वी सेफ टेनल लॉंच करी थी, क्या करी थी, वी सेफ इस tunnel के अंदर से अगर आप होके गुजरोगे तो आपको यह sanitize कर देगी पूरा इसके अंदर आपको 20 सेकेंड कड़ा होना होगा और उसके बाद निकल जाईए Government offices के बाहर इसको लगाया क्या था इनका नाम है आश आर श्री लेखा She has become the first woman DGP in which state आप से कहा रहा है आर श्री लेखा कौन से राज में पहली महिला Director General of Police बनाई गई यह केरल की पहली महिला DGP बनाई गई और इतना ही नहीं IPS आर श्री लेखा एक author भी है यह writing भी करती है और केरल में पिनाराय विजन की सरकार है और गवरनर है आरिफ मुहमत कान आंधर प्रदेश में Y.S. जगमौन रेड़ी की सरकार है गवरनर है यहाँ पर बिस भूशन हरी चंदन गुजरात में विजरुपानी की सरकार है गवरनर है आपर आचार देव वरत ओडीसा में नवीन पतनाईक की सरकार है गवरनर है गनेशी लाल अगला कुशन है गवरनर्मेंट हैस एनाउंस्ट तो प्रोवाइड किसान क्रेड़िट कार्ड तो हाउ मैनी डेरी फार्मर्स बिलॉंगिंग्स टू प्रश्षिक का मतलब यह है कि भारत सरकार के द्वारा एनाउंस किया गया कि किसान क्रेड कार्ड दिये जाएंगे पूरे भारत भर में कितने डेरी फार्मर्स को जो की मिल्क यूनियन और मिल्क प्रेड़िट कंपनी से बिलॉंग करते हैं पूरे भारत में देड़ करोण किसानों को भारत सरकार किसान क्रेड कार्ड देगी ओके यह ऐसे किसान होंगे जो की दूद का उत्पादन करते हैं और मिल्क प्रेड़ूसिंग कंपनीस को देते हैं जैसे कि अमूल हो गई और मदर डेरी हो गई इन कंपनीस को अगर और इस टाइम पर एनिमल एंड हस्बेंट्री मिनिस्ट्री किसके पास है इसके मिनिस्टर नहीं गिरिराज सिंग सर आपका पढ़ाया हुआ बहुत कोश्चन मुनिस्पल कॉर्परेशन की एक्जाम में आये थे धन्यवाद मेहनत तो आपकी है पढ़ाई आपने करी मैं तो पढ़ा ही रहा हूँ बट उसके बाद भी बहुत सारे स्टुजेंट पढ़ते ही नहीं है तो इसके लिए मैं तहने बाद आपको कहूंगा यह आपकी मेहनत है आज यूटिब पर क्लास नहीं हो पाई मैं थोड़ा सा फील नहीं कर रहा था तब यह थोड़ी सी ठीक नहीं है इस वज़े से बट अभी बारा बज़े जो क्लास है प्लस में जो प्लस में आज एकनोमिक्स की पहली क्लास है वो मैं लूँगा ही लूँगा तो आज का मैं आप लोगों को शिडील भी रता देता हूँ पूरा शाम तक का क्या है बारा बज़े भी प्लस में क्लास है एकनोमिक्स की और उसके बाद तीन बज़े भी प्लस में करेंट अफेर की क्लास है देड़ गंटे वाली और फिर शाम को आपकी क्लास होगी साड़े आठ बज़े चैनल पर भी क्लास होगी ठीक है यह सारा शिडीूल है और इसके बीच में most probably मैं आपको आज के current fair भी दे दूँगा जो मैंने नहीं दिये चलिए आगे बढ़ते हैं MSMEs with an investment of रुपी 1 क्रोन and turnover of रुपी 5 क्रोन will be classified in which category आप से कह रहा है ऐसे MSME मतलब ऐसे business की बात हो रही है जिसमें 1 क्रोन तक का investment किया गया हो और turnover 5 क्रोन रुपी तक का हो इसको आप कौन सी category में रखोगे ऐसे MSMEs को micro unit की category में रखा जाता है किसमें? micro unit ज्यान लखना अच्छा चलो यहाँ पर आप लोगों को confusion होता है मैं आपको बताई देता हूँ इधर देखो small, micro और medium में classify किस तरीके से किया जाता है ज्यान से देखना सबसे पहले बात करते हैं micro की micro micro industries वो होती है जहाँ पर ऐसे लिख लेते है investment यह होगया investment और इधर होगया आपका turnover तो micro वो होती है जिसमें investment एक करोण का हो और turnover आपके सामने लिखा हुआ है पाच करोण का हो ठीक है उनको बोलेंगे micro अब इसके बाद दूसरी एक होती है जिसको बोलते है small industry small की खास बात यह है कि इसमें जो investment है यह 10 करोण रुपए तक का होता है और turnover जो होता है वो 50 करोण रुपए तक का होता है इसको बोलते है small industry ठीक है और तीसरी होती है medium जिसके बारे मैं भी मैंने आपसे बात करी थी पांच नट पहले ही medium का मतलब होता है इसमें investment 50 करोण तक का होता है और जो turnover होता है यह 250 करोण तक का होता है बात समझ आगी अब तो नहीं बूलोगे screenshot लेना है तो screenshot ले लो यहां से ठीक है कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए किसी को तो एक बार screenshot आपको लेना है अगर confusion है तो ले लो थाकि फिर आगे बढ़ता है तो इस तरीके से industries को consider किया जाता है कई बार आपसे range भी पूल दिता है और आपको लगता है पता नहीं कहाँ से question पूल दिया यह चीज ध्यान में लखे लगए अगला question है Global Day of Parents is observed on which date आपसे कह रहा है Global Day of Parents हम लोग किस दिन मनाते है हर साल यह दिवस एक जून को मनाया जाता है जून की पहली तारीक को और ध्यान रख रहा है Global Day of Parents के साथ-साथ एक जून को World Milk Day भी मनाते है विश्य दुख्द दिवस World Milk Day अगला question है Swiss Federal Institute of Technology has developed World's First Watt application with exposure notification API of Apple and Google question का मतलब समझो आप से क्या कह रहा है कह रहा है Swiss Federal Institute of Technology के द्वारा पिछले साल दुनिया का पहला यह कौन सा application launch किया गया जिसको आप Apple और Google दोनों के API में यूज कर सकते हो इसका नाम है Swiss COVID क्या है Swiss COVID यह दुनिया भर के coronavirus test को explore करने के लिए बनाए गया है मतलब कहने का कि आप दुनिया भर की knowledge ले सकते हो कि पूरे world में COVID pandemic की क्या situation चल रही है कितने लोग positive हुए कितने recover हुए और कितने नहीं रहे यह सारी चीज़ें आपको पता लग जाएंगी हर एक country का data यह आपको दे सकता है अगला question है पिछले साल Ministry of Chemical and Fertilizer के मुख्य सजिट के रूप में किसको appoint किया गया Ministry of Chemical and Fertilizer के secretary बनाए गया R.K. चतुरवेदी senior I.S. अधिकारी है और यह ministry किसके पास है यह ministry DV सतानंद गौडा के पास है अच्छा R.K. चतुरवेदी ने किसको सक्सीड किया इनसे पहले secretary थे P. रागवेंदर क्या नाम है P. रागवेंदर इन्होंने P. रागवेंदर को सक्सीड किया और चलिए अच्छा बताईए अभी दो दिन पहले ही मैंने आपको बताया हुआ है पूरे भारत के secretary of revenue department कौन बनाएगे तो आपका अंसर होगा तरुन बजाज senior I.S. अधिकारी तरुन बजाज has become the secretary of Indian revenue department और इन्होंने किसको सक्सीड किया इन्होंने A.B. पांडे अजय भूशन पांडे को सक्सीड किया है पांडे जी रिटायर हो गए है 28 फरवरी हो अगला question है according to a Scotland research which of the following is the world's oldest known land animal आप से कह रहा है पिछले साल Scotland की एक research के आधार पर ये पता लगा कि दुनिया का सबसे पुराना animal जो है अके ये पाया गया इसका नाम क्या है इसके मतलब साथ छिपाए गए basically blueprint इसके पाये गए इस तरीके से तो ये इस तरीके का एक animal इसको basically बोला हुआ है बड़ एक तरीके का ये warm था तो इसका नाम क्या है तो इसका नाम आपको ध्यान रखना है इसको बोलते हैं Campycarious Obinensis आपसे ये पूर सकता है कि ये है क्या basically तो अगर जिसने question नहीं पढ़ा होगा वो तो बता भी नहीं पाएगा कि ये है क्या तो इसका नाम ही है Campycarious Obinensis और आप लोगों का पता है Bosilephus Targocamales ये किसका scientific name है ये नील गये का scientific name है और पावो क्रिस्तातस किसको बोलते हैं ये पीकॉक को बोलते हैं पीकॉक, मौर और रेटेस, रेटेस ये किसका है scientific name ये ब्लैक रेट का है ब्लैक रेट काले चुगे का नाम अगला question है SAI और SFI SAI का मतलब क्या है SAI का मतलब है Sport Authority of India और SFI का मतलब है Sport Federation of India इन दोनों ने पिछले साल jointly मिलकर कौन सा program लौंच किया था इन दोनों ने Halo India E.Part Shala को लौंच किया था COVID pandemic की वज़े से कोई भी खेल का मैदान खुल नहीं रहा था जिसकी वज़े से जो खिलाडी थे उनको घर बैठे ही instructions दिये जा रहे थे SAI और SFI के दोरा इन instructions को वो follow करके अपनी training वगेरा अपने घर पर ही कर सकते थे इस वज़े से E.Part Shala चलाई गई थी SAI और SFI के दोरा SAI की स्थापना 1984 में करी गई थी Sport Authority of India और SFI की स्थापना 1950 में करी गई थी Sport Federation of India SFI का headquarter है NOEDA आज की rate में greater NOEDA हो गया है ठीक है और SAI का headquarter नहीं दिल ली है अगला question है famous sprinter इनका नाम है Bobby Morrow इनका निधन हो गया पिछले साल Bobby Morrow कौन से देश के खिलाडी थे ये अमरीकी खिलाडी थे इनका निधन हो गया पिछले साल 84 वर्ष की उमर में इनका निधन हो गया और अमेरिका की capital क्या है Washington Egypt की capital है Cairo Canada की capital है Ottawa Brazil की Brazilia आप से कह रहा है पिछले साल एक तूफान आया था जिसका नाम था Nisarg Nisarg नाम का ये जो साइकलोन था ये भारत के कौन से राज्य की coastal area पर आया था ये गुजरात और महरास्टा के coastal area पर आया था निसर नाम का तूफान ज्यान लखेगा और एक तूफान और आना था जिसका नाम था वायू ये वायू किधर आना था ये है भारत ठीक है तो ये जो आपका ये वाला इससा है गुजरात वाला ठीक है यहाँ पर इसको आना था और गुजरात पर हिट करना था लेकिन था क्या कि ये फिर आके मुड़ गया था इधर की तरफ ये आपका पहले आपका कराची पोर्ट की तरह मुड़ा और उसके बाद यह उधर भी नहीं गया, तो यह पूरा ही यहीं पर ही घूम के रह गया, वायू, तो यह बेसिकली आ नहीं पाया था यहां पर, पर निसर गाया था, यह गुजरात और महारास्टा के कोस्टल एलिया पर आया था अगला कुश्चन है चीफ फिनिस्टर अर्विन्द केजरिवाल has launched डेली कोरोना एप मोटो of this app to what आप से कह रहा है दिल्ली के चीफ फिनिस्टर अर्विन्द केजरिवाल के द्वारा डेली कोरोना एप लॉंच क्या गया पिछके साल इस application का मोटो क्या है इस application का मोटो आपको ध्यान लगना है track ventilators and hospital bed मतलब कहने का कि अगर दिल्ली के अंदर आप किसी भी patient को ले जा रहे हो hospital तो hospital में कई बार ऐसा होता है कि आप patient को ले गए तो वहाँ पर bed की availability नहीं मिलती आपको तो पहले ही आप घर पे बैट के डेली कोरोना एप से देख लीजे यह आपको दिखा देगा कि दिल्ली में कौन से hospital में कितने bed खा ली है और अगर ventilator है भी की नहीं है तो यह सारी चीज़े आपको दिखा देगा आप उसी hospital जाईए तो यह track ventilator and hospital beds के लिए launch किया गया था खाफी अच्चा application है और आपको ध्यान रखना है दिल्ली सरकार वो सरकार है जिसने पिछले साल stress लगाया था लिखकर के उपर कितना परसेंट stress लगाया था इन्होंने 70% शराब की विक्री में 70% एक्स्टा पैसा दिल्ली सरकार ने लिया था सेस के रूप में इन्होंने 50 प्लैन भी launch किया था और एक इन्होंने और प्रोग्राम लॉंच किया था जिसका नाम था operation shield जिसका main मकसद क्या था घर घर जाके covid sample कलेक्ट करना आप से कह रहा है साल 2020 की Forbes Rich List में सबसे ज़्यादा पे किये जाने वाले athlete कौन रहे या फिर आप ये भी बोल सकते हो दुनिया के सबसे अमीर athlete कौन रहे Forbes 2020 की लिस्ट के हादार पर ये रहे रोजर फेडरर रोजर फेडरर स्विट्जर लैंड के टेनिस प्लेयर दुनिया के बहुत बड़े टेनिस प्लेयर हैं और अभी तो कहार पिछले दो साल से इनका लग साही नहीं चल रहा है अभी अगर टेनिस professionals में बात करें तो नौवाग जोकविच और रोजर फेडरर भी है नमबर बन पे वेल अगर बात करी जाए पे में तो आपको ध्यान लग रहा है रोजर फेडरर की इंकम पुरी दुनिया में सबसे ज़्यादा रहे इनकी इंकम कितनी है एक साल की 106 मिलियन डॉलर इनकी इं समझ तो आप समझ सकते हो फेमस चाहरा है पूरे वर्ल्ड में ब्रैंड एंडॉर्समेंट के मामले में और अगर आपसे पुछा जाए फोप्स 2020 की लिस्ट के अधार पर ये कौन से एथलीट है जो की इनकी सेलरी सबसे जादा है तो ये है लियोनल मैसी पुड़बॉलर इन में से एंडॉर्समेंट से 100 मिलियन कमाते है और अगर देखा जाए सेलरी किस की ज़्यादा है सबसे लियोनल मैसी ये देखिए सेलरी सबसे ज़्यादा लियोनल मैसी की है 72 मिलियन डॉलर और ये जो आप नाम यहाँ पे देख रहे हो लिब्रॉन जेम्स ये भी उस टाइम की तरफ से एथलीट ऑफ दा येर 2020 के कौन डिकलियर के गए है तो आपका आंसर क्या होगा लिब्रॉन जेम्स ठीक है तो आप भूलना मत कोशन आप समझ गया ना टाइम की तरफ से एथलीट ऑफ दा ये 2020 रहे लिब्रॉन जेम्स अगला कोशन है और विस डेट वी है वब वर्ड बायसिक्ल डे वर्ड विद्र विब्र वर्ड वाइसिकल डे हम लोग किस दिन मनाते है ये कौन है वहीux यह कह रहा है सेल्टी कौन देता है अरे बाई जिसके लिए खेलेंगे वही सेल्टी देगा ना अब जैसे मेसी है तो मेसी हो गए रोनार्डो हो गए नेमार हो गए यह सब फुटबॉल क्लब के लिए खेलते हैं ना फुटबॉल क्लब ही तो इनको सेल्टी देगा न तो वर् आप से कह रहा है Union Cabinet has approved to rename Kolkata Port as what Union Cabinet के द्वारा approval दे दिया गया पिछले साल कि Kolkata Port का नाम बदल के क्या रख दिया जाएगा इस Port का नाम बदल के शामा प्रसाद मुकरजी Port रख दिया गया है ठीक है और शामा प्रसाद मुकरजी कौन थे बेसिकली अगर बात करी जाए तो एक बैरिस्टर थे वकील थे लेकिन उसके बाद यह पॉलिटीशन भी थे जब भारत आजाद हुआ था तो उस टाइम पर इनको पोर्टफोलियो मिला था Ministry for Industry and Supply ओके तो जवाललाल नहरू का जो कैबिनेट था उस पर इनको जगह मिली थी यह Minister of Industry and Supply थे और यह अब तक मिनिस्टर नहीं है 1903 था 1903 में फिर इनका निदान हो गया अगला कुश्चन है आप से कह रहा है साल 2020 के स्टार्टप इकोसिस्टम रांकिंग रिपोर्ट में भारत ने कौन सी रैंक सेक्योर करी थी भारत ने 23 रैंक सेक्योर करी थी ठीक है और नंबर वन पे कौन सा देश रहा अमरीका नंबर वन पे रहा With which country India has signed an agreement to improve cooperation in the area of environment बिछले साल यह कौन सा देश है 2020 में जिसके साथ भारत सरकार ने Corporation in the Area of Environment Pact Assigned किया मतलब कहने का कि जो हमारा Environment है पर्यावरण उसको बहतर बनाने के लिए किस देश का सायोग हम ले रहे हैं हम भूटान का सायोग ले रहे हैं और भूटान एक तरीके से पूरे वर्ल्ड के लिए रोल मॉडल बन चुका है Environment को लेकर भूटान पूरी दुनिया का अकेला ऐसा देश है जहां पर Carbon Production Zero है कितना? Zero बिल्कुल नहीं है खतम, टाटा, बाइबाइ और भूटान की Capital क्या है? थिम्पू और भूटान में सरकार किसकी है? Lote Sharing की सरकार अगला कुशन है Recently, who launched Pan-India Real-Time Market in Electricity? आप से कह रहा है विछले साल इन में से किसके द्वारा Pan-India Real-Time Market Electricity के फॉर्म में लॉँच करी गई मतलब कहने का एक Real-Time Market का मतलब सौंच रहे Electricity के लिए आप घर बैठे ओटल के थूँ जितनी बिजली चाहें उतनी बिजली खरी सकते हैं देखो बिजली खरीदी क्यों जाती है जब बड़े सेटप्स की बात आती है तो बिजली खरीदी जाती है जैसे कि अगर आप अपनी फैक्टरीज चला रहे हो या फिर कई बार इस्तिती बुरी होती है, तो सरकार क्या बोलती है, कि आपकी industry में इस महीने हम कटौती करेंगे, इस महीने आप कम बिजली का use करीए, तो आप पहले सही बिजली खरीद के रख सकते हो, ठीक है, तो इसके लिए कुछ नहीं करना है, सुर्फ आपको portal पे एक ID बनानी है, और ID बना के आप electricity अपनी तरफ से करीज सकते हो, इवन इतना ही नहीं, जो private electricity supplier है, वो भी सरकार से electricity इसके तहत करीज सकते हैं, तो that is called real-time market in electricity, Pan India, मतलब पूरे इंडिया में इसको आप कहीं से भी करीज सकते हो, तो इसको launch किया गया, किसके द्वारा, इसको राज कुमार सिंग के द्वारा launch किया गया, और राज कुमार सिंग कौन है, यह power minister ने, तो आज की बाद यहीं तक रखते हैं, मुम्मीद करता हूँ, तभी question आपको समझा आ गया होंगे, बाकी मिलते हैं, अभी plus में मिलते हैं, बारा बुज़े, एकनोमिक्स की class में, आज के current affairs शाम तक आपको मिल जाएंगे, बाई